सो, किसी ने कमेंट किया था कि भाई हमें VIDEO EDITING सीखनी है और उसके लिए हमें एक पीसी खरीदना है। अब मुझे लगा ये एक अच्छा टॉपिक हो सकता है क्योंकि इस फील्ड में जो लोग नए आए हैं उनको एक पीसी की जरूरत है, तो क्यों ना उनकी थोड़ी सी हेल्प की जाए। ये वीडियो लास्ट तक देखना क्योंकि मेरे पास तुम्हारे लिए भी कुछ है। ओके, क्योंकि एडिटिंग के लिए थोड़ा सा हैवी हार्डवेयर लगता है, इसलिए मैं ऑन एन एवरेज एक मिनिमम बजट अराउंड 25,000 लेकर चल रहा हूँ। अब लैपटॉप्स को इनमें इंक्लूड इसीलिए नहीं करा क्योंकि you can't get a laptop under 25,000 for video editing and that is for real. 25,000 एक बहुत ही कम बजट है फॉर अ लैपटॉप, क्योंकि आज के टाइम पे अगर हम एक एवरेज प्रोसेसर को ही ले लें तो अराउंड पड़ता है 15,000 का। तो कंपनी तुम्हें 25,000 में display, screen, battery, storage, RAM ये सब कैसे प्रोवाइड कर देगी। सो मैं अभी भी बोलता हूँ, अगर तुम्हें VIDEO EDITING के लिए कोई सा डिवाइस चाहिए तो always go for a PC. Laptop का कोई सेंस ही नहीं बनता इतने कम बजट में। मैं पहले भी बता चुका हूं कि why to always choose a PC instead of a laptop for video editing. अगर तुमने अभी तक वो वीडियो नहीं देखी है तो इस वीडियो के बाद उस वीडियो को जरूर देखना। बट अभी मैं तुम्हें शॉर्ट में बता देता हूं कि पीसी के पास क्यों एडवांटेज ज्यादा रहता है as compare to that of a laptop. तो इसका मेन रीजन होता है साइज ऑफ हार्डवेयर। एक पीसी में एन नंबर ऑफ जगह रहती है ताकि उसमें हैवी कंपोनेंट्स और बड़े कंपोनेंट्स को इंस्टॉल किया जा सके। वहीं एक लैपटॉप को कंप्रेस कर दिया जाता है ताकि वो लाइट वेट बने और इजी टू ट्रैवल बने। एंड दूसरी बात, पावर कंजम्पशन। लैपटॉप में पावर बैटरी के थ्रू प्रोवाइड करी जाती है, वहीं पीसी को डायरेक्टली पावर सप्लाई से पावर मिलती है, इसलिए पीसी की एफिशिएंसी 10 टाइम्स बढ़ जाती है लैपटॉप से। तो अगर तुम VIDEO EDITING के लिए एक लैपटॉप ढूंढ रहे हो बजट सेगमेंट में तो तुम्हें कोई लैपटॉप नहीं मिलेगा, क्योंकि 30 से लेकर 60,000 का पीसी तुम्हें 1 से 1.5 लाख तक के लैपटॉप की परफॉर्मेंस दे सकता है। अब बात करें पीसी कंपोनेंट्स के बारे में तो सबसे इंपॉर्टेंट और मेजर रोल प्ले करता है सीपीयू और रैम। वैसे तो ग्राफिक्स कार्ड भी करता है, लेकिन अगर तुम्हारा बजट इतना नहीं है तो तुम उसको एक्सक्लूड भी कर सकते हो, ऐसा कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है। सीपीयू को और डाइवर्सिफाई करने के लिए एक बात बताता हूँ। एडिटिंग में मेन यूज होता है कोर्स एंड थ्रेड्स का, तो हम एक ऐसा प्रोसेसर चूज करेंगे जिसमें कोर्स एंड थ्रेड्स ज्यादा है और बजट में ये प्रोवाइड करता है AMD। And this video is not sponsored by AMD, so AMD। तो for a minimum budget of 25,000 we are choosing AMD Ryzen 5 5600G, क्योंकि हमें मेन देखना है कोर्स एंड थ्रेड्स का, इसलिए सीपीयू में 6 कोर्स एंड 12 थ्रेड्स हैं, जो कि VIDEO EDITING के लिए मोर देन इनफ है और तुम्हारे प्रीमियर प्रो और आफ्टर इफेक्ट्स जैसे सॉफ्टवेयर को चुटकियों में हैंडल कर लेगा। और अगर तुम्हारा बजट थोड़ा सा कम है तो इसी सेम प्रोसेसर का तुम एक वर्जन डाउन करके Ryzen 3 3200G भी ले सकते हो, वो कुछ तुम्हें पड़ेगा 11,000 का। Ryzen सीरीज में G का मतलब होता है कि इस सीपीयू के अंदर इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स हैं जो कि काम करते हैं एज अ ग्राफिक कार्ड। तो तुम अगर किसी G सीरीज का प्रोसेसर ले रहे हो तो तुम्हें उसके साथ ग्राफिक कार्ड बाय करने की जरूरत नहीं है। सेकंड थिंग इज रैम। मेरे नाम की तरह ये भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है वीडियो के प्लेबैक में और वीडियो की रेंडरिंग में। जब वीडियो एडिट कर रहे होते हो तब जो प्लेबैक तुम्हें स्क्रीन पर मिलता है वो कैशे होता है रैम में, यानी कि वीडियो का प्रीव्यू तुम्हारे रैम से हो रहा होता है। रैम एक और जगह एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है and that is video rendering. अगर तुम्हें एग्जैक्टली बताऊं तो मेरे सेटअप में सिक्सटीन जीबी रैम है एंड वीडियो रेंडर करते टाइम कभी-कभी रैम का यूसेज 98% तक भी चला जाता है, जिसकी वजह से सिस्टम में कम रैम होने की वजह से कभी-कभी पीसी तुरंत बंद हो जाता है। बट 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 जो फाइल्स मैं रेंडर करता हूँ दे आर सुपर हैवी, मतलब motion graphics, rotoscopy and animation from After Effects. And शुरू शुरू में तुम इतना कोई हैवी काम तो करोगे नहीं, बट फ्यूचर में कभी प्रॉब्लम ना आए इसलिए you should always go with two into eight GB RAM stick, which means कि आठ जीबी की दो स्टिक्स। शॉर्ट में बताऊं तो आठ जीबी की दो स्टिक ज्यादा अच्छा परफॉर्म करेगी एज कंपेयर टू सिक्सटीन जीबी की एक सिंगल स्टिक, इसलिए हमेशा यूज करना डुअल चैनल रैम। इस बिल्ड के लिए you can go with G Skill की रिप जॉस, जो कि एक डी डी आर फोर की थर्टी टू हंड्रेड मेगाहर्ट्ज की रैम है। अमेजिंग लेवल की परफॉर्मेंस ये तुम्हें देने वाली है। रैम की बात कर रहा हूँ, बट रुको थोड़ा, ये सब कंपोनेंट्स लगाओगे किसमें? मदरबोर्ड तो चाहिए होगा ना। VIDEO EDITING के लिए मेन होता है रैम एंड सीपीयू, बट अगर घर की नींव ही कमजोर होगी तो घर टिकेगा कैसे? इसलिए मदरबोर्ड थोड़ा महंगा लेने में कोई बुराई नहीं है, क्योंकि सारे के सारे कंपोनेंट्स को वही होल्ड करके रखेगा। अब यहाँ पर ऑप्शंस तो बहुत थे, but on a strict budget of six thousand rupees मैंने चूज किया गीगाबाइट का B four fifty M D S three H. पहले ही बता दूं कि इसमें कोई वीजीए आउटपुट नहीं है, इसलिए तुम्हें एक H D M I to VGA converter लेना पड़ेगा, जो कि कुछ आएगा ढाई सौ रुपए का। बट मेन चीज ये नहीं है, मेन हाईलाइट है इसका एम डॉट टू का सॉकेट। मैं खुद मदरबोर्ड को लास्ट शायद चार साल से यूज कर रहा हूँ एंड मुझे आज ही सुबह जाके पता चला कि इसमें एक एम डॉट टू का सॉकेट है। इसको जब मैंने लिया था तब ये मुझे पड़ा था अराउंड सेवेंटी फाइव हंड्रेड का। उस टाइम मुझे ऐसा लगा था कि मैंने पूरा का पूरा पैसा बर्बाद कर दिया है, बट अब जब मुझे यहाँ पता चल गया है कि इसमें एक एम डॉट टू का स्लॉट है तो I think ये बहुत अच्छी डील थी सेवेंटी फाइव हंड्रेड में, और आज के टाइम पे ये अराउंड तुम्हें मिल जाएगा छह हजार में। M dot two, M dot two, M dot two करे जा रहा हूँ। ये एम डॉट टू है क्या? तो एम डॉट टू एक लेटेस्ट वर्जन है एस एस डी का। नॉर्मल सेटा हार्ड डिस्क की स्पीड होती है अप टू 150 एमबीपीएस, वहीं सेटा एस एस डी की स्पीड होती है अप टू 500 एमबीपीएस। और बात करूं इस एम डॉट टू एस एस डी की तो you won't believe इसकी स्पीड होती है अप टू 3.5 जीबीपीएस। शायद मैं एक पक्का एम डॉट टू लेने वाला हूं। और अभी इस मदरबोर्ड का प्राइस अराउंड सिक्स थाउजेंड है। इसमें एक छोटा सा ईस्टर एग जिसे तुम कह सकते हो, छोटी सी पतली सी आरजीबी लाइट। खैर आरजीबी उसको नहीं बोल सकते बिकॉज वो ऑरेंज कलर की पल्स लाइट है, जिसे ऑब्वियसली तुम आरजीबी फ्यूजन में जाकर कस्टमाइज कर सकते हो। अब अगर टोटल करें तो Ryzen five fifty six hundred G के साथ तुम्हारे बिल्ड की कॉस्ट पड़ेगी around twenty eight thousand three hundred rupees. But भाई बजट तो ट्वेंटी फाइव थाउजेंड का था ना। वेट अ सेकेंड, अमेज़न पे एसबीआई का क्रेडिट कार्ड यूज करके तुम हर एक प्रोडक्ट पे टेन परसेंट ऑफ ले सकते हो। तो अब अगर फिर से टोटल करें तो fifteen thousand three hundred plus fifty two hundred plus forty nine fifty, तो टोटल हुआ twenty five thousand four hundred and fifty rupees. अब कुछ क्वेश्चंस का आंसर दे देता हूँ जो तुम्हारे माइंड में चल रहे होंगे। एंड द फर्स्ट इज, भाई आगे जाकर कभी भी हमें अपग्रेड करना हुआ तो हमको तो सारे कंपोनेंट्स फिर से खरीदने पड़ेंगे। वेट अ सेकेंड, तुमने आज पच्चीस हजार रुपए लगाए हैं तो ये पीसी एटलीस्ट पंद्रह से बीस साल चलेगा। बट ऐसा क्यों? ये मदरबोर्ड का जो सॉकेट है वो है ए एम फोर। तो आगे जाकर अगर तुमने कभी भी राइजन फाइव से राइजन सेवन या राइजन सेवन से राइजन नाइन पर अपग्रेड किया तो तुम्हें मदरबोर्ड चेंज करने की कोई जरूरत नहीं है। तुम चाहे राइजन थ्री लो, राइजन फाइव लो, राइजन नाइन लो, सबका मदरबोर्ड का सॉकेट ए एम फोर ही रहेगा। अब दूसरा question, why not Intel? Video editing के लिए इंटेल लेने की सोच रहे हो? सॉरी बट एएमडी के प्रोसेसर्स में ज्यादा कोर्स एंड ज्यादा थ्रेड्स होने की वजह से एएमडी हमेशा इंटेल के प्रोसेसर्स को आउट परफॉर्म कर देता है। मैं इंटेल के प्रोसेसर पे एडिट कर चुका हूँ एंड वो इतना ऑप्टिमाइज नहीं है जितना एएमडी के प्रोसेसर्स हैं। प्लस एक और डाउनसाइड है इंटेल का, अगर तुम आई थ्री से आई सेवन पर अपग्रेड कर रहे हो तो तुम्हें मदरबोर्ड पूरा चेंज करना पड़ेगा, जिसके लिए अलग से तुम्हें सात हजार रुपए फिर से लगेंगे। सो VIDEO EDITING के लिए आई ऑलवेज सजेस्ट एएमडी। अब बात करते हैं तुम्हारी, हाँ Thank you for all the beautiful comments जो भी तुमने करे and I am and I always be thankful to all of you each and every one जो कुछ भी तुमने किया। You guys are great and I want कि तुम्हारे पास अगर कोई भी ऐसे क्वेश्चंस हो जो कि मैं आंसर कर पाऊँ तो नीचे कमेंट कर देना। एंड I have decided कि I pick a question which is the most interesting one and I present it on my video plus उस वीडियो के पोस्ट होने के विद इन ट्वेंटी फोर आवर्स तुम्हें उस क्वेश्चन का आंसर भी मिल जाएगा on my Instagram story so go follow me there so आज का कमेंट है from mister S R A I want to know about your editing journey how you started and where you learn video editing thank you so much for commenting mister S R A and I think you texted me on Instagram and your name is Shravan. Thanks Shravan. You will get an answer on my Instagram story within twenty four hours. Thank you so much for showing so much love and appreciation. Still अगर VIDEO EDITING सीखनी है तो इस लेफ्ट वाली वीडियो को तुम चेकआउट कर सकते हो। वहीं अगर ये वीडियो पसंद आई तो इस राइट वाले बटन को भी दबा सकते हो। चलो will see you guys in the next video. Till then take care.